जो भी सेवा के प्रकल्पों में वो लगे रहते हैं, अगर जनता उन्हीं सेवा प्रकल्पों में उनका साथ देगी तो उनके जन्मदिन की बधाई इससे बढ़िया कुछ हो नहीं सकती है।
धर्म नगरी में जगह जगह कूड़ा, मतलब स्वच्छता कहीं दिखाई नहीं देती है जैसे होनी चाहिए। तो अगर आप मेयर बनते हैं तो क्या आपका अगला कदम होगा Haridwar की स्वच्छता को लेकर?
जो हमारा पुराना मेयर का कार्यकाल रहा, बहुत ही जिसे कहना चाहिए कि वो पाँच साल हमारे Haridwar शहर के बेकार हुए, ना तो स्वच्छता को लेकर किसी भी चीज़ पे काम नहीं हुआ। तो अब जब नया कार्यकाल मेयर का शुरू होगा तो ये चीज़ें सब प्रत्यक्ष रूप से जनता के सामने आएंगी, चाहे वो सड़कों को लेकर हो, चाहे वो स्वच्छता को लेकर हो।
ये हमेशा काम करते रहते हैं, समाज सेवा के रूप में बहुत काम करते हैं ये, तो ऐसे व्यक्ति को आगे आना चाहिए।
फिलहाल तो कोई अच्छा कार्य नहीं हो रहा है और हम चाहते हैं कि आने वाले जो चुनाव होंगे हमारे विशाल गर्ग जी उनको ही मेयर का टिकट मिले।
विशाल गर्ग जी हर जहाँ भी कोई सेवा वाले भाव होते हैं सबसे आगे खड़े होते हैं विशाल गर्ग जी।
क्या वजह रही है कि जो ये पाँच साल का कार्यकाल रहा है इसमें जैसा डेवलपमेंट Haridwar का होना चाहिए, स्वच्छ Haridwar का होना चाहिए, वो नहीं हो पाया है?
अनीता शर्मा जी वो साधारण घरेलू महिला थी और उनके पति तेजतर्रार हैं, उन्होंने किसी भी तरह का काम जो है, क्योंकि उन्होंने हर काम के अंदर कहना चाहिए अपनी टांग अड़ाई, उन्होंने कोई भी काम जो है धार्मिक नगरी Haridwar में होने नहीं दिया।
वो सब मिल करके विशाल जी को मेयर की कुर्सी पर बिठाएंगे, ये हमारा संकल्प है।
हमारे डॉक्टर साहब विशाल गर्ग जी को मेयर का टिकट जरूर मिलना चाहिए।
क्या Haridwar के भावी मेयर के रूप में हम डॉक्टर विशाल गर्ग जी को देखना चाहेंगे।
नमस्कार, मैं हूं आकांक्षा चौहान और आप देख रहे हैं the Newswala network. आज हम Haridwar में मौजूद हैं, जहां पर डॉक्टर विशाल गर्ग जी द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के अवसर पर एक ब्लड डोनेशन कैंप लगाया गया है और वृक्षारोपण का कार्यक्रम भी किया गया है। सर, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन पर आपने रक्तदान शिविर लगाया है और साथ ही वृक्षारोपण किया गया है, तो क्या मैसेज आप एक देना चाहते हैं?
देखिए, इस चीज़ को लेकर ये मैसेज है कि हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो दीर्घायु हो, स्वस्थ रहें। वो लगातार 10 साल से देश के लिए जुटे हुए हैं, देश को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं, भारत को विश्वगुरु बनाने की तरफ लगातार अग्रसर हैं। तो हम लोग ये चाहते हैं कि हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं वो अपना तीसरा कार्यकाल भी इसी तरह से पूरा करें और अपने कार्यकाल में भारत को विश्व की ऊंचाइयों तक ले जाने का काम करें। इस चीज़ को लेकर, क्योंकि वो हमेशा सेवा प्रकल्पों में अग्रणी है, चाहे वो स्वच्छता के माध्यम से हो, चाहे वृक्षारोपण हो, चाहे पशुओं की सेवा करना हो, चाहे रक्तदान शिविर लगाने हो, तो आज उनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में हम सभी ने यहाँ पे रक्तदान शिविर लगाया और सुबह एक वृक्षारोपण का कार्य भी हमारे द्वारा यहाँ पे किया गया।
सर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को जन्मदिन के अवसर पर मतलब सच्ची बधाइयाँ, सच्ची शुभकामनाएं कैसे हो सकती है? कोई लोग बर्थडे विशेस करते हैं, मैसेज ड्रॉप करते हैं, लेकिन आप यहाँ पर आपने ये इतना अच्छा कार्य किया है, तो क्या सच्ची विशेज़ हैं उनके लिए?
देखिए, प्रधानमंत्री जी के लिए सच्ची विशेष सिर्फ यही है कि जो वो सेवा प्रकल्पों में अपने आप को लगातार लगे रहते हैं, उन सेवा प्रकल्प को ये भारत की जनता भी करे। देखिए, प्रधानमंत्री जी जब पहली बार गद्दी पे आए तो सबसे पहले उन्होंने लाल किले की प्राचीर से स्वच्छता को लेकर, उन्होंने लाल किले की प्राचीर से टॉयलेट्स को लेकर एक बहुत बड़ा मैसेज समाज को दिया। तो अगर हम उस दिशा में काम करते हैं तो उनके लिए सच्ची विशेष है। तो जो भी सेवा के प्रकल्पों में वो लगे रहते हैं, अगर जनता उन्हीं सेवा प्रकल्पों में उनका साथ देगी तो उनके जन्मदिन की बधाई इससे बढ़िया कुछ हो नहीं सकती है।
सर, आप बात कर रहे हैं स्वच्छता की और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी स्वच्छता को लेकर हमेशा अग्रसर रहते हैं और आप नगर निगम Haridwar की दावेदारी भी कर रहे हैं, और लेकिन अभी हम जो देख पा रहे हैं Haridwar धर्म नगरी है और धर्म नगरी में जगह जगह कूड़ा, मतलब स्वच्छता कहीं दिखाई नहीं देती है जैसे होनी चाहिए। तो अगर आप मेयर बनते हैं तो क्या आपका अगला कदम होगा Haridwar की स्वच्छता को लेकर?
देखिए, Haridwar सभी जानते हैं कि धार्मिक और आध्यात्मिक नगरी है विश्व की, और देवभूमि Uttarakhand का Haridwar जो है वो द्वार है। तो Haridwar को लेकर बहुत सारी प्लानिंग मन में है। Haridwar को एक विश्व की जो राजधानी है उसके रूप में स्थापित करना है। तो देखिए, जो हमारा पुराना मेयर का कार्यकाल रहा, बहुत ही जिसे कहना चाहिए कि वो पाँच साल हमारे Haridwar शहर के बेकार हुए, ना तो स्वच्छता को लेकर किसी भी चीज़ पे काम नहीं हुआ। तो अब जब नया कार्यकाल मेयर का शुरू होगा तो ये चीज़ें सब प्रत्यक्ष रूप से जनता के सामने आएंगी, चाहे वो सड़कों को लेकर हो, चाहे वो स्वच्छता को लेकर हो, चाहे वो आवारा पशुओं को लेकर भी एक मन में बहुत बड़ा प्लान है, जैसा कि आजकल मैं देख रहा हूँ। तो इन सब चीज़ों को लेकर हम लगातार काम करेंगे और चाहेंगे कि Haridwar को एक विश्व पटल पे ऐसा नाम मिले जैसी ये धार्मिक नगरी है उसी के नाम के रूप में, क्योंकि यहाँ पे करोड़ों श्रद्धालु हर वर्ष यहाँ पे Uttarakhand में आते हैं, चाहे वो चार धाम यात्रा हो तो यहीं से होकर उनको Haridwar से होकर ही जाना होता है। तो Haridwar शहर को स्वच्छ और सुंदर बनाने का हमारा जो संकल्प है वो हम लोग कंफर्म पूर्ण करेंगे।
सर, आपको क्या लगता है कि क्या वजह रही है कि जो ये पाँच साल का कार्यकाल रहा है इसमें जैसा डेवलपमेंट Haridwar का होना चाहिए, स्वच्छ Haridwar का होना चाहिए, वो नहीं हो पाया है, क्योंकि जैसा आपने कहा अभी चारधाम यात्रा यहाँ पर होती है और दूर दूर से टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं, इवन फॉरेन कंट्रीज से टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं, तो एक बहुत ही गलत और बेकार मैसेज जाता है Haridwar धर्म नगरी का।
देखिए, धर्म नगरी में जैसा कि मैंने आपको बताया, पाँच वर्ष तक जहाँ पे जो मेयर बनी हमारी अनीता शर्मा जी, वो साधारण घरेलू महिला थी और उनके पति तेतर्रार हैं। उन्होंने किसी भी तरह का काम जो है, क्योंकि उन्होंने हर काम के अंदर कहना चाहिए अपनी टांग अड़ाई, उन्होंने कोई भी काम जो है धार्मिक नगरी Haridwar में होने नहीं दिया। तो इस चीज़ को लेकर हम आगे कृत संकल्प हैं और इस बार कंफर्म मेयर जो है भारतीय जनता पार्टी का बनेगा। डबल इंजन की सरकार है, ट्रिपल इंजन उसके अंदर लगेगा, तो कंफर्म Haridwar जो है, जो आध्यात्मिक नगरी है, वो खूब ऊंचाइयों को भी छुएगी, स्वच्छ सुंदर बनेगी और Haridwar के अंदर जो भी कार्य होने हैं वो इस बार पूर्ण होंगे।
सर, अभी हमने देखा कि जो Haridwar में लूट का प्रकरण हुआ था उसमें आप बहुत बढ़ चढ़ कर आगे आप सामने आए थे विरोध में, और अभी देखा गया कि कल मुठभेड़ भी हुई है पुलिस की, उसमें एक का इनकाउंटर भी कर दिया गया है, तो क्या कहना चाहेंगे इस विषय में, क्योंकि कुछ लोगों का ऐसा भी कहना है कि आ, मतलब फर्जी एनकाउंटर ये किया गया है।
देखिए, ऐसा नहीं है, पुलिस की बहुत सारी टीमें जो हैं लगातार उस डकैती के बाद बाहर थी, क्योंकि मैं लगातार पुलिस के लोगों के साथ संपर्क में था। तो मेरा यही कहना है कि जो ये एनकाउंटर हुआ ये ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं इस गुंडा एलिमेंट पे लगाम भी लगनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग, क्योंकि यूपी में इस समय जो है वो कहीं ना कहीं योगी जी का शासन है, इस चीज़ को लेकर वहाँ से जो गुंडा एलिमेंट है वो Uttarakhand, क्योंकि सॉफ्ट टारगेट है, तो Uttarakhand की तरफ आ रहे थे। लगातार कुछ घटनाएँ बढ़ी थी। मैं बधाई देना चाहूँगा अपने डीजीपी अभिनय कुमार जी को, उनके नेतृत्व में, और एसएसपी डोभाल जी को, जो ये एनकाउंटर हुआ और वो पकड़े भी गए। लेकिन बस कहना यही है कि वो जो व्यापारी है वो त्रस्त है इस लूट से, उसका काफ़ी सारा सामान लूटा गया है। तो जो रिकवरी जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए, हम चाहते हैं कि उनका जो सामान है वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके और वो इस चीज़ से पीड़ित हैं वो त्रस्त ना हो और उनको रिकवरी जो है वो अधिक से अधिक सामान की मिल पाए।
धन्यवाद सर। सर, आप क्या कहना चाहेंगे, जैसे आज ये रक्तदान शिविर यहाँ पर लगाया गया है विशाल सर द्वारा, क्या कहना चाहेंगे इसको लेकर?
ये मोदी जी की जन्मदिन पर बहुत बहुत बधाई है। ये रक्त शिविर है। विशाल जी को बहुत बहुत बधाई है कि विशाल जी जो है हर समाज में कार्य करते रहते हैं। कोई भी ऐसा कार्य नहीं है जो समाज नहीं है जहाँ ये विशाल जी नहीं हो। विशाल जी पूरे उसको देखते रहते हैं, समाज को देखते करते रहते हैं। धन्यवाद।
अगर विशाल जी को यहाँ से मेयर की दावेदारी उन्होंने कर दी है और मेयर बन जाते हैं Haridwar के, तो क्या विकास होगा Haridwar का?
इससे बड़ी खुशी की बात और कुछ हो ही नहीं सकती कि विशाल जी जैसे कार्यकर्ता, सामाजिक कार्यकर्ता हर एक क्षेत्र में निपुण, इनको मेयर बनाने में हम लोग सब जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, समाज के लोग हैं, गैर समाज के लोग भी हैं, वो सब मिलकर के विशाल जी को मेयर की कुर्सी बिठाएँगे, ये हमारा संकल्प है।
आप क्या कहना चाहेंगे सर, समाज से अ, सेवा से हमेशा जुड़े रहते हैं विशाल सर और आज इस शिविर भी लगाया गया है, क्या कहना चाहेंगे?
आज हमारे डॉक्टर विशाल गर्ग जी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन पर जो सिविल का रक्तदान लगाया है, बहुत अच्छा कार्य किया है और हम चाहेंगे हमारे डॉक्टर साहब विशाल गर्ग जी को मेयर का टिकट ज़रूर मिलना चाहिए। मैं भी गढ़वाल संयोजक हूँ अल्पसंख्यक मोर्चे में और मेरी पूरी टीम भी अधिकतर मुस्लिम समाज की टीम भी डॉक्टर साहब के साथ लगी रहती है और ये तन मन धन से सबका साथ कर देते हैं। कोई किसी भी हालात में हो, किसी भी टाइम हो, हर वक्त ये साथ खड़े रहते हैं। तो इस बार को हम सोचना जा रहे हैं कि डॉक्टर विशाल जी को इस बार मेयर के गद्दी पे बैठना देखना चाहते हैं।
आप क्या कहना चाहेंगे सर?
मैं पहले तो प्रधानमंत्री जी बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ जन्मदिन के अवसर पर। आज देखिए इन्होंने ब्लड कैंप लगाया, बहुत अच्छा काम किया है डॉक्टर विशाल गर्ग जी ने। ये हमेशा काम करते रहते हैं, समाज सेवा के रूप में भी बहुत काम करते हैं ये, तो ऐसे व्यक्ति को आगे आना चाहिए।
ऐसे क्या गुण है, मतलब समाज सेवा तो करते ही हैं, ऐसे क्या गुण है जो इन्हें अ, मेयर की गद्दी, क्योंकि जनप्रतिनिधि के ऊपर बहुत से दायित्व आ जाते हैं और अभी भी हम देख रहे हैं जैसा कार्य होना चाहिए Haridwar नगर निगम में वो कार्य नहीं हो पाया है, तो क्या लगता है कि जब अगर अ, विशाल गर्ग जी मेयर बनते हैं तो क्या वो पूरा दायित्व उठा पाएंगे?
जी ज़रूर उठा पाएंगे। आप देखिए गली मोहल्लों में कैसे कूड़ा पड़ा रहता है, कूड़े का ढेर रहता है, वो उठ नहीं पाता है। ये बनेंगे, इनको हर गली हर मोहल्ले हर वार्ड का पता है, हर व्यक्ति को जानते हैं ये, तो ये ऐसे अच्छी व्यक्ति बनने चाहिए।
और लोग हैं यहाँ पर। आ, सर आप लोग क्या कहना चाहेंगे, जैसे आ, विशाल गर्ग जी लगातार समाज सेवा करते रहते हैं और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन के अवसर पर उन्होंने रक्तदान शिविर यहाँ पर लगाया है, वृक्षारोपण का भी कार्य किया है, तो कैसा लगता है आपको अगर ऐसे ही आ, आ, जनप्रतिनिधि आपके हों?
बहुत अच्छी बात है ये, बहुत खुशी की बात है जी। डॉक्टर विशाल गर्ग जी ऐसा कार्य कर रहे हैं, बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, समाज में अच्छा मैसेज आता है इस प्रकार से। और हम तो यही चाहते हैं जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, वो हमेशा स्वस्थ रहें और देश की भलाई के लिए कार्य कर रहे हैं और करते रहें।
अभी नगर निगम Haridwar में कैसा कार्य हो रहा है?
फ़िलहाल तो कोई अच्छा कार्य नहीं हो रहा है और हम चाहते हैं कि आने वाले जो चुनाव होंगे हमारे विशाल गर्ग जी उनको ही मेयर का टिकट मिले और हम लोग सभी ऑटो रिक्शा का रिक्शा मैं प्रेसिडेंट हूँ तो हम लोग उनका समर्थन करते हैं। ये सब लोग मेरी टीम है, मैं उनके साथ खड़ा हुआ हूँ।
आप लोग तो जैसे अ, ऑटो रिक्शा यूनियन से हैं, आप लोग तो ज़मीन अ, से ही जुड़े हुए लोग हैं, तो आप लोगों को ज़्यादा हकीकत पता है पूरे शहर की, तो कैसा मैनेजमेंट है Haridwar नगर निगम?
मैम हरि Haridwar नगर निगम का तो अभी तक जैसा चल रहा है अच्छा है लेकिन हम ये चाहते हैं कि आने वाले भविष्य में और भी इससे ज़्यादा अच्छा विकास बना रहे Haridwar का।
कौन करेगा Haridwar का विकास?
ये बताएँगे हमारे प्रधान जी।
नहीं, ये जो नया प्रतिनिधि चुन के आएंगे डॉक्टर विशाल गर्ग जी, क्योंकि बीजेपी की सरकार है यहाँ Uttarakhand में और बीजेपी का ही अगर बन जाता है मेयर तो बहुत खुशी की बात है।
अच्छा, मतलब आपने पहले ही सोच लिया है, पहले ही बोल दिया है कि जनप्रतिनिधि बनकर आएंगे विशाल गर्ग।
जी जी जी, हम उनका समर्थन करेंगे तन मन धन से।
ऐसा क्या गुण है उनमें कि जो आप इतना बड़ा दायित्व उन्हें देंगे?
ये सभी लोगों का सम्मान करते हैं, ज़मीन से जुड़े हुए नेता हैं, सभी का समर्थन करते हैं, सभी से मिलते जुलते हैं, कि सबके सुख में दुख में शरीक होते हैं।
सर, आज डॉक्टर विशाल गर्ग जी द्वारा ये शिविर का आयोजन यहाँ पर किया गया है, कैसे आ, क्या कहना चाहेंगे इस विषय को लेकर?
विशाल गर्ग जी समय समय में बहुत अच्छे काम करते हैं जी और लोगों की सेवा करते हैं। आज उन्होंने जो प्रधानमंत्री जी के जन्म उत्सव पे ब्लड कैंप लगाया, बहुत ही अच्छा काम किया उन्होंने। ये उनके काम को सराहनीय, सलाम है उनके काम को।
ऐसे कैंप्स लगातार लगते रहें और ऐसे प्रोग्राम लगातार होते रहें तो ऐसे क्षेत्र में क्या मैसेज जाता है?
बहुत अच्छा मैसेज जाता है, लोग हर बंदे को सेवा करनी चाहिए देश की, जैसे विशाल गर्ग जी करते हैं। विशाल गर्ग जी हर जहाँ भी कोई सेवा वाली भाव होती है सबसे आगे खड़े होते हैं विशाल गर्ग जी।
अभी अगर अभी हम नगर निगम Haridwar की बात करें तो कैसा कार्यकाल रहा है?
विशाल गर्ग जी का बहुत अच्छा कार्यकाल है जी।
नगर निगम Roorkee का।
नगर निगम का अभी तक तो कुछ कह नहीं सकते, नगर निगम राम भरोसे ही चल रहा था, अब आगे देखिए कौन आता है।
किसको देखना चाहेंगे आगे?
विशाल गर्ग जी को।
आप क्या कहना चाहेंगे सर आज के कार्यक्रम को लेकर?
देखिए, मैं डॉक्टर विशाल गर्ग जी के साथ सामाजिक सेवा में लगभग 2015 से जुड़ा हुआ हूँ और हम लोग बहुत सारी सामाजिक एक्टिविटियाँ करते हैं और हमें बड़ा अच्छा लगता है, हम एंजॉय करते हैं इस काम को। और डॉक्टर विशाल गर्ग जी एक बहुत अच्छे सामाजिक व्यक्ति है और बढ़ चढ़ के समाज के हर तबके में जाके काम करते हैं, हिस्सा लेते हैं। और मेरा मानना यही है कि Haridwar के भावी मेयर के रूप में हम डॉक्टर विशाल गर्ग जी को देखना चाहेंगे और Haridwar के लिए बहुत सौभाग्य की बात रहेगी। और हमारी उम्मीद है कि डॉक्टर विशाल गर्ग जी जो है भावी मेयर, हमारे जो है मेयर का उनको टिकट मिले और वो मेयर बने।
ऐसा क्या क्या कार्य है जो अभी Haridwar नगर निगम में नहीं हुआ है और आप लोग चाह रहे हैं कि जब विशाल गर्ग जी मेयर का चुनाव लड़े तो वो वो कार्य पूरा करेंगे?
एक्चुअली Haridwar नगर निगम का एक आ, हमेशा से थोड़ा सा एक दुर्भाग्य रहा है कि जो भी मेयर बना है उसके अपोजिट सरकार रही है, जिसके कारण कहीं ना कहीं दिक्कतें आई हैं। लेकिन ये है कि अगर डॉक्टर विशाल गर्ग जी बनते हैं मेयर तो मुझे पूरी उम्मीद है कि Haridwar की कायाकल्प हो जाएगी। Haridwar में को जिस रूप में लोग देखना चाहते हैं वो रूप देखने को मिलेगा। गलियां हैं, शहर है, मोहल्ले हैं जो कि काफ़ी हद तक बारिश में भी गंदगी से पट जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं और सुंदर Haridwar और स्वच्छ Haridwar की उम्मीद हम करते हैं।
ऐसा क्या वजह है कि हर बार ऐसा होता है कि जो पार्टी से अगेंस्ट में मेयर चुना जाता है? कुछ तो वजह ऐसी लगती होगी लोगों को जो ऐसा आ, मतलब रिएक्शन लोगों का।
एक्चुअली क्या होता है, अगर मेयर और पार्टी एक ही होती है तो बहुत सारी चीज़ें काम करने में सुलभ हो जाती है, लेकिन पार्टी अपोजिट होती है तो आपको पता ही है कि राजनीतिक में क्या होता है, कैसे होता है, ये बताने की ज़रूरत नहीं है। तो बहुत सारे काम जो करने होते हैं पार्टी को, जैसे पहले मनोज गर्ग जी जब थे और दू, दूसरी पार्टी की सरकार थी तो उनको मनोज गर्ग जी को बहुत दिक्कत आई थी काम करने पे। फिर अलग सरकार थी, फिर आ, उनको दिक्कत आई थी नए मेयर को। लेकिन ये है कि अब उम्मीद है कि सरकार और मेयर एक ही पार्टी का होगा और बहुत अच्छी तरीके से Haridwar का डेवलपमेंट होगा, बहुत सुंदर काम होगा Haridwar में और हमारा Haridwar बहुत स्वच्छ और सुंदर बनेगा।
मतलब कोऑर्डिनेट नहीं हो पाता है।
कहीं ना कहीं दिक्कत आती है सामंजस्य की और ये सामंजस्य सबकी स्थापित होगा।
धन्यवाद। सर आप क्या कहना चाहेंगे आज जो ये शिविर यहाँ पर लगाया गया है विशाल गर्ग जी द्वारा?
जो लगाया गया हम लोग तो प्रधानमंत्री के जन्मदिन के उपलक्ष्य में रक्तदान था और उनको हम भी डोनेट किए ब्लड और पहली बार ही किए हैं और बहुत अच्छा लगा करने के। हर चार महीने बाद एक बार जब भी कहीं कैंप लगेगा हम तो लगाएंगे लगाएंगे, देंगे ही देंगे। और रक्त जहाँ भी लगेगा हम लोग वैसे भारत विकास परिषद का से पंचपुरी शाखा का मैं कोषाध्यक्ष भी हूँ, तो पहली बार वैसे में चांस मिला है तो मैं बहुत अच्छा भी लगा इसका और अच्छा तो लगना ही चाहिए। और जो भी स्वच्छता है और सबको जो आप एक बार भी सुन रहा था कि आप कह रहे थे स्वच्छता के बारे में, हकीकत यह है कि देखिए स्वच्छता जो प्रधानमंत्री आए हैं जब शुरू किए हैं उसमें तो खैर बच्चों बच्चों में भी ये तो अच्छा हो ही गया है कि आज हमारे भी बच्चे जाते हैं तो कहीं ना कहीं पेपर को भी रख के चलते हैं। हाँ अभी भी कमी है, बहुत जगह है कमी, लोगों के अंदर काफ़ी अभी जागरूकता नहीं आई है, लेकिन अगर आप लोग का सहयोग रहा तो जाहिर सी बात है जब हर रात घर में टीवी है, मोबाइल है, अगर वो देखेंगे तो सहयोग करेंगे तो जाहिर सी बात है अगर हर अपना अपना आदमी सुधार कर ले तो अच्छा होगा कि स्वच्छता अपने आप ही आ जाएगी, किसी कहने की जरूरत ही नहीं है।
मोदी जी ने ये अभियान चलाया स्वच्छता का और हमने देखा भी कि बहुत ही बड़े लेवल पे ये किया और लोग भी हैं जो कर रहे हैं। लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जो जनप्रतिनिधि हैं, जो नीचे के जनप्रतिनिधि है, वो अपना काम सही तरीके से कर रहे हैं?
नीचे के देखिए कुछ कहीं ना कहीं कमियां तो रहती है, सारे तो नहीं है लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमियां लोगों के पास रहती है, क्योंकि अभी भी अपनी जिम्मेदारी लोग पूरी तरह से निभा नहीं पाते हैं, चाहे किसी भी फील्ड में। हर आदमी तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन कुछ परसेंटेज अभी भी है कि जो अगर सब वो भी कंट्रोल कर ले, अपने आप को सुधार लें तो बहुत अच्छा हो जाएगा सबके लिए।
Haridwar में काम अच्छा हो रहा है,
काम तो अच्छा हो रहा है, बड़े लेवल पे तो काम अच्छे ही हो रहे हैं, बड़े लेवल पे काम अच्छे हो रहे हैं।
लेकिन अगर हम बात करें नगर निगम की,
नगर निगम में थोड़ी सी और चेंजिंग हो जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। कुछ कमियां जो है साफ़ सफाई के लेकर के।
क्या चेंज चाहते हैं इस बार नगर निगम?
चेंजिंग क्या है कि मतलब रोड और चाहे सीवर है, चाहे कोई भी चीज़ें है, चाहे साफ़ सफाई है, अच्छे से होते रहे।
अगर प्रॉपर टाइम टू टाइम होता रहा, अब ये नहीं कि कभी इलेक्शन आए तो हो या कभी कुछ वैसे, जब तक कोई मैटर ना बने तब हो तो अच्छा नहीं लगता है ना। एनी टाइम जो उनका प्रोसीजर है, अगर पंद्रह दिन पे करना है या महीना पे करना है, जहाँ डेली जिनका करना है वो वो सब जगह अगर यही टाइम से टाइम तो होता रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो Haridwar नगर निगम नगर निगम के इलेक्शन भी हैं इस बार, तो जनप्रतिनिधि के रूप में जो है प्रेजेंट में मेयर, उन्हीं को ही देखना चाहते हैं या कोई नया चेहरा देखना चाहते
देखिए अभी तो जो भी बनेगा बीजेपी का ही इस समय बन के आएगा, जो अभी माहौल चल रहे हैं।
हैं? किसको देखना चाहेंगे?
अब तो अभी देखिए फाइनल जब हो जाएगा तभी कुछ कह सकता है, अभी कुछ कहना ठीक नहीं है।
विशाल गर्ग जी भी दावेदारी कर रहे हैं।
अच्छी है तो बहुत अच्छा है कर रहे हैं तो, लेकिन ऐसा होता है ना कि अभी हम लोग सबके सहयोग में हैं, लेकिन फाइनल तो देखिए ऊपर से ही होगा, जो भी फाइनल होगा, अभी नीचे तो कुछ नहीं हो सकता। जब तक कुछ आगे से नहीं आए तब तक ऐसा कहना किसी के लिए अच्छा नहीं है।
चलिए तो जैसा कि आपने देखा आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जन्म दिवस के अवसर अवसर पर Haridwar में डॉक्टर विशाल गर्ग जी द्वारा, जो एक समाज सेवी भी हैं, भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, उन्होंने इस अवसर पर एक रक्तदान शिविर का आयोजन किया, साथ ही वृक्षारोपण भी किया और हमने लोगों से जाना कि उनकी मांग है कि इस बार Haridwar नगर निगम क्षेत्र का मेयर डॉक्टर विशाल गर्ग जी को बनाया जाए। इस विषय को लेकर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे हमें कमेंट सेक्शन में बताएं और देखते रहें the Newswala network. धन्यवाद।